टाईटिल है इस इस पोहिम का आज कॉंस्टेबल कॉल्स यानी बहुत एक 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 डवेंश्रीयस है इसने यहाँ पर इसको टाईटिल दिया हुआ है जिसमें एक constable यानि एक police officer है और calls यानि वो मिलने आया है उसके और ये इसका ये भी personal experience में आता है और हीनी की ज़्यादा maximum poetry जो है उसमें इसके experiences है personal experiences जिनको ये दारा होता है जो इसकी life में गुजरे होते हैं लेकिन इसमें थोड़ी बहुत commitment बस ये कर देता है कि further symbols आइट कर देता है फिर्स एंजा है his bicycle stood at the window sill अभी हाँ पर सैटिंग देखें सैटिंग के फिरू में उसने हमें एक scenery दे दी है इसमें sensuous imagery का भी use है means कि यहाँ पे हमें जो है feeling और साथ ही जाथ इसमें हमें site का भी पता चलेगा site क्या है इसमें like sensuous imagery में five senses involved होते हैं और उसमें maximum जो है वो इसमें add है शुरू में हमें सिर्फ scenery मिलती है जैसे कि his bicycle stood at the window sill window sill के साथ जो है वो खड़ी है उसकी bike cycle या उसने उसको वहां पे कड़ा किया हुआ the rubber call of a mud supplesher फिर कहते है कि rubber call कहते हैं cover को rubber का cover जो है वो उसके mud supplesher पे है mud यानि उसका जो गारे से या मट्टी से बहरा हुआ अब यह गारा और मट्टी cities में तो नहीं होता यह फिर हमें पता चलते है कि यह किसी country side का जो है वो हमें view दे रहा है कोई गाउन या कोई town type जगह है तो कहते है कि उसका जो mud से pressure है यानि उसका जो mud guard है जिस तरह से कहलें वो सारा उसके उपर वो हलंकि उसने covering जो है वो rubber सकी हुई है लेकिन वो सारा जो mud है की चड़ है वो उस पर चिपका हुआ है skirting skirting यह भी covering कोई कहते हैं the front mud guard its fat black handle grips अब यह सिर्फ एक bicycle है लेकिन इसने इतना उसको notice किया है कि इसके वो सारी उसकी जो description यह हमें दे रहा है it means कि इसने उसके सारे parts को सारी bicycle को बहुत ही detailed notice किया है तो इतनी detailed discussion फिर हमें यह दे भी रहा है बता भी रहा है कि handle grips जो है वो fat black है means कि उसको भी उसने cover किया हुआ है क्योंकि वैसे भी motorbikes जो होती है उस पे जो उसके grips होते हैं उसके कुछ वो लगाना पड़ता है ताकि वो हाथ जो है वो बार बार slip ना हो तो उसने भी उसको इतना ज़्यादा cover किया हुआ है कि वो fat black लग रहे हैं और यह बहुत जैसे एक magnetic सा उसका जो है वो image bicycle का वो हमारे सामने आ रहे है और हर तरह से उसने उसको cover भी किया हुआ है सारा कुछ है heating in sunlight, the spot, spot यानी spade होता है यह जिसे बेल जाओता है of the dynamo, dynamo यह एक असल में device होती है जो बिजली बनाने वाली होती है तो वो मसलसल घूमती है लेकिन क्योंकि यहां पे उसके paddle है जो बार बार घूमते हैं और फिर energy पैदा होती है और फिर वो bicycle जो है वो चलती है, move करती है gleaming, gleaming यानी बहुत shiny है, बहुत जमगदार है and cock back, cock back यानी turned back, the paddle trades hanging relieved, relieved कर दिया है यानी उनको free कर दिया है वो paddle जिस पे वो पाउं का pressure दे के उन pedals को गुमा रहा था और चलाते चलाते bicycle वो यहां तक आया तो अब क्यूंकि वो खुद भी ठक गया और यह bicycle भी ऐसे है, जैसे कि यह भी ठकी हुई लग रही है तो उसको relieve किया है, उसको free किया है तो अब वो paddle जो है वो बस hang कर रहा है means कि वो यह बताना चाहा रहा है कि ना सिर्फ human beings बलके जो objects भी होती है उन पे भी यह जो law है यह कानून है इसकी बालादस्ती होती है हर चीज़ पे लेकिन यहां पे अब हम क्योंकि उसके वो सारे हालात भी देखेंगे तो वो हम उस sense में ले लेंगे कि यह जो इसने एक pressure य यह willing enforcement नहीं है according to their public's will बलके वो imperialismant की form में है थर्ड स्टेंजा है इसमें his cab was upside down on the floor next chair अब क्योंकि वो constable जो है वो जब enter हुआ जाके बैठ किया तो उसकी जो cap है वो उसने floor पे सामने रख दिया अपनी chair के जैसे easy हो के वो relaxing mood में बैठा हुए the line of its pressure ran like a bevel, bevel कहते हैं crowd को, जुन को, in his slightly sweating hair, यानि कि उसके बाल जो है वो एक crowd से हैं या जुम्ड की शकल में हैं बहुत धने बाल हैं और फिर उसमें जो है वो उसके, जो hairs है वो उसके बाल लग रहे हैं कि उसके hair sweat कर रहे हैं, उनमें सब पसीना निकर रहा है, लेकिन अ summer है, sunny day है, तो sunny day में वो चलाते चलाते आया और फिर वो पसीने में शरब बूर हो गया, he had unstrapped the heavy ladder and my father was making trial egg returns, बलके यहां तक करने पहले, उसने unstrap किया the heavy ladder, लेजर जो है वो उसका register है, जिस पे उसने entrance करनी होती है, जैसे अब यह से वो जमीन का हिसाब किताब लेने आया है उसके बाफ से कि वो कितनी जमीन है, या क्या, या एक inspection है उसने करनी, तो वो ladder अपना या register लेके आया है, वो उसने रखा, and my father was making trial egg returns, trial egg returns, यानि कि जो जितना भी data है, उस खेती की जमीन का, वो उसको बता रहा है, in acres, roads and passes, अब जो acres, यानि कि वो कितने ज्यादा, कितने उसके acres, जमीन हैं, roads कितने हैं उस पे, मतलब वो अपनी हर एक चीज जो है, वो उसको बता रहा है, उसकी measurement के साथ, कि उसकी जो एगली culture के लिए, जितनी भी यहां पे, उसके, उसने वो fields बनाई हुई हैं, उसके खेत हैं, तो उनकी proper वो direction क्या है, और measurement कितनी है, और जैसे वो बता रहे हैं, acres की form में, तो कितने acres में हैं, उसके बाद next एंज हमें कहता है,